नमस्कार दोस्तों, welcome in RPSC only YouTube channel. दोस्तों सबसे पहले आपको होली के पावन पर्व की बहुत बहुत बधाई। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि बहुत दिनों की उलझन के बाद जो रीट एग्जाम डेट है वो आखिरकार आगे सरक चुकी है और अब इसकी जो डेट है वो 20 जून 2021 मुकद्दर की गई है। तो दोस्तों अब आपके मन में वापस से आपकी जो परीक्षा का जो डेट है वो reschedule हुई है, तो आपका जो तैयारी करने का अप्रोच है उसको भी reschedule करना पड़ेगा। उसी संबंध में ये वीडियो है। दोस्तों हम जो 60 दिनों को मानकर रणनीति बनाएंगे, 60 दिन का मेरा मतलब है कि मैं जो 20 जून महीने के जो 20 दिन हैं उनको काउंट नहीं कर रहा हूँ, वो आपके लिए रिवीजन के लिए रहेंगे। इसके अलावा के जो दो महीने हैं वो आपकी उसके लिए आ, उन दिनों के लिए आपकी तैयारी की क्या रणनीति होनी चाहिए वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि अभी आप दो दिन होली एंजॉय कीजिए, आज आप होली एंजॉय कीजिए, कल आप होली का जो त्यौहार है वो उमंग के साथ मनाइए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि प्रीवियस ईयर ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं रीट के, 2018 में जो रीट भर्ती हुई और 2016 में जो रीट भर्ती हुई, हालांकि कुछ सिलेबस में चेंज हुआ है, निसंदेह चेंज हुआ है, लेकिन फिर भी उन पेपर को आप वापस लीजिए। और अभी तक आपने 25 अप्रैल को मानकर जो रीट की तैयारी की थी उसी तैयारी के आधार पर उन पेपर को आप सॉल्व कीजिए। और इससे आपको दोस्तों आपको आपकी जो तैयारी है उस उसका मूल्यांकन हो जाएगा, उसका आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आप कितने पानी में हो में हैं, आपकी तैयारी में कौन से मजबूत पहलू हैं, कौन से कमज़ोर पहलू हैं, वो सब आपको मूल्यांकन हो जाएगा। कुल मिला के आपको एक आईना दिख जाएगा। तो ये जो है कदम आप ज़रूर उठाएं ताकि आपको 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 आपकी जो है कमजोरियाँ और मजबूत पक्ष सभी का पता चल जाए। तो सबसे पहले तो आपको ये करना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ऑब्वियस है कि आपने इतनी तैयारी की है, काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं, तो आपका अधिकांश पक्ष मजबूत होगा, लेकिन फिर भी 40% मैं मान के चल रहा हूँ ऑन एवरेज कि आपका कमज़ोर पक्ष आपके सामने आएगा कि इन इन चीज़ों में आप कमज़ोर हैं। वो हो सकती है लैंग्वेज में कमज़ोर हो, जीके के पोर्शन में कमज़ोर हो, साइकोलॉजी में कमज़ोर हो, कोई भी आपका पोर्शन मैथ्स वगैरह किसमें भी आप कमज़ोर हो सकते हैं। उस कमज़ोर पक्ष को आपने पहचान लिया। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि उस कमज़ोर पक्ष क्यों रहा, क्योंकि कई कारण हो सकते हैं उसके। हो सकता है कि आपने सिलेबस ही पूरा नहीं किया हो, हो सकता है पूरा किया लेकिन फटाफट में कर दिया तो आपके ढंग हुआ नहीं, हो सकता है कि आपका जो पढ़ने का सोर्स था वो सोर्स कमज़ोर था। तो अगर सोर्स कमज़ोर है तो आप बेहतरीन सोर्स लीजिए। अगर अप्रोच सही नहीं था पहले पढ़ने का तो उस अप्रोच को सही कीजिए, मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के एनालिसिस करके फिर उस टॉपिक को पढ़िए, क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है वो पहचान के उस टॉपिक को पढ़िए। तो वो आपका अप्रोच या सोर्स है वो आपको चेंज करके इस 40% जो कमज़ोर पक्ष है सबसे पहले इस कमज़ोर पक्ष को आपको मजबूत करना है। जो पढ़ चुके हैं, जो मजबूत हो चुका है उसको वापस अभी न पढ़े। जो 60% आपका स्कोरिंग है उसको ना पढ़े। जो 40% जहाँ आप चूक रहे हैं उस चूक को पहले आप मजबूत करें ताकि आपकी जो इमारत है वो ढहे नहीं और आपको सफलता के शिखर पर जाने से कोई रोक नहीं पाए। उसके बाद दोस्त, दोस्तों जो तीसरा पॉइंट है मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट मानता हूँ इसे भी। दोस्तों आपने प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए ही हैं, आपको एग्जाम के पैटर्न का एक अंदाजा हो जाएगा, एग्जाम बनाने वाले के माइंडसेट का अंदाजा होगा। उसके बाद दोस्तों सी टेट और अन्य जो टेट है, एच टेट है, हरियाणा टेट है, यूपी टेट है, उनके जो सवाल हैं जो आपके संबंधित सिलेबस से संबंधित सवाल हैं उनको अधिक अधिक सॉल्व करें। दोस्तों वो ये एग्जाम भी कंपटीशन के एग्जाम है, मॉडल पेपर एक अलग होता है उनका माइंडसेट, मॉडल पेपर कई बार ऐसे ही बना दिए जाते हैं, लेकिन आप अगर सी टेट और टेट के सवाल सॉल्व करेंगे तो वो आपको मिलते जुलते लगेंगे रीट से, और एग्जाम में भी आपका ऐसा होगा, आपकी जो ब्रेन है उसकी वास्तविक एक्सरसाइज होगी उससे। तो दोस्तों ये आप जो हैं अप्रोच है अपनी तैयारी में ज़रूर शामिल करें, इससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा और आप जब आप एग्जाम के दिन एग्जाम के सवालों को फेस करेंगे तो आपका ये अनुभव आपके बहुत काम आने वाला है। दोस्तों मैं चौथी जो बात करूंगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों एग्जाम आगे जा चुका है, निसंदेह कुछ अभ्यर्थी इससे खुश भी हैं क्योंकि उनकी तैयारी पूरी नहीं थी या उनके जो भी कारण रहे होंगे वो खुश हैं, और कुछ अभ्यर्थी दुखी भी हैं जिनकी तैयारी अच्छी थी या फिर जो कुछ अपने फैमिली के साथ समझौता करके दूर रह रहे थे, कई के बच्चे छोटे होते हैं वो भी दूर रह के तैयारी करते हैं, तो अलग-अलग चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन अब दोस्तों जो हो चुका है उसको ना आप बदल सकते हैं, ना मैं बदल सकता हूँ, ना कोई और बदल सकता है। अब जो चीज़ है कि हम इस चीज़ को स्वीकार करें और इसके साथ आगे बढ़ें। तो आपको मतलब कहने, कहने का मतलब है खुशी में ज़्यादा दिन बर्बाद नहीं करेंगे, छः सात दिन बर्बाद कर दी, फिर वो पढ़ाई का फ्लो नहीं बन पाता है। और या फिर दुख हो गया कि भाई एग्जाम आगे चल के मेरी अच्छी तैयारी थी या मैं क्या करूँगा, तो उस गम में भी कई बार आप जो इतनी अच्छी पिछले तीन चार महीने जो आपने अपने परिवार वालों से दूर रह के त्याग किया था, उस त्याग वो वही वहीं व्यर्थ हो जाता है। उस त्याग को व्यर्थ नहीं जाने देना, ये आपको ध्यान रखना है। तो मतलब कुल मिला के आपको खुशी के क्षण या हो या आपके गम के गम के क्षण हो, ये एग्जाम की डेट आगे जाने की बात, तो ये आप इसको अधिक अपने दिमाग में सोचे नहीं, बर्बाद नहीं करें। जो भी है दो तीन दिन का अवकाश ले ले, आराम से अपने माइंड को फ्रेश कर ले। होली भी है, त्यौहार भी है, मौका भी है, अवसर भी है। उसके बाद जो आप हैं अपना तैयारी को वापस जो मैंने जिस मैट्रिक्स जो चार टिप्स बताए उस टिप्स को फॉलो करते हुए जो तैयारी है उसको तैयारी कीजिए। निश्चित तौर पर ये जो चार टिप्स हैं ये आपकी सफलता में चार चांद बन के उभरेंगे, ये मेरा वादा है। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।